हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study with civil buddy पर, और मैं हूं अमित सिंह भदौरिया। आज हम डिस्कस कर रहे हैं लेक्चर नंबर टू, और इस लेक्चर नंबर टू हम डिस्कस करने वाले हैं R S M S S B J E में जो राजस्थान जीके के क्वेश्चंस आए हुए हैं, और जितने भी क्वेश्चंस हैं हमारे वो सभी हम वन बाय वन सारे डिस्कस करने वाले हैं। तो ये हमारा सेकंड लेक्चर है। तो चलिए, आपका जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपके सामने। क्वेश्चन है, आचिंत्य भेदभाव का संबंध किस संप्रदाय से है? तो बेसिकली ये संप्रदाय का क्वेश्चन है। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं, सिलेबस जो है ये डब्ल्यू आर डी दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन है डिग्री का। सिलेबस में क्या है, संत और संप्रदाय जो है ना, संत और संप्रदाय का यहाँ पर क्या है, टॉपिक नहीं है, मतलब सिलेबस में ये मेंशन नहीं संत और संप्रदाय। तो कई लोगों को ये दिक्कत है कि संत और संप्रदाय एग्जाम में आएगा नहीं आएगा, तो ध्यान रखना एग्जाम में ही आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि वहाँ पर क्या है, एक दिया हुआ है वहाँ पर संत आंदोलन, ठीक है ना, संत आंदोलन करके एक टॉपिक सब टॉपिक होता है, उसी टॉपिक के अंदर ही आते हैं, ठीक है ना। एक टॉपिक होता है उसके अंदर ये सब टॉपिक बने होते हैं, तो उसी में आता है, ठीक है ना। या फिर धार्मिक आंदोलन, ठीक है ना, ये दो टॉपिक होते हैं, इसी के अंदर इंक्लूड किए जाते हैं ये दोनों। अब अपने क्या है, R S M S S B J E में लिखा हुआ धार्मिक आंदोलन, तो यानी कि जो धार्मिक आंदोलन है उस धार्मिक आंदोलन का ही पार्ट है संत और संप्रदाय, यानी कि संत और संप्रदाय आपको पढ़ना है, क्योंकि एक स्टूडेंट ने पूछा भी था मेरे से, तो मुझे याद आया कि आपको भी ये चीज़ मैं बता दूं। तो संत संत और संप्रदाय दोनों पढ़ने हैं आपको। चलिए, तो इसका संबंध किससे है, ये आपके सामने क्वेश्चन है। तो इसका जो संबंध है वो है चैतन्य संप्रदाय से। अच्छा, इससे रिलेटेड थोड़ा सा मैं बता दूं कि एक्चुअल में जो क्या है, ये चैतन्य कोई संप्रदाय नहीं है। एक्चुअल में क्या है कि गौड़ संप्रदाय है। कौन सा संप्रदाय है? गौड़ संप्रदाय। और ये गौड़ संप्रदाय जो है ये कहाँ का है, मतलब ये गौड़ संप्रदाय जो है इसकी पीठ कहाँ पर, अगर आपसे कोई पूछ ले तो इसकी जो पीठ है वो है जयपुर में, ठीक है ना। इसकी पीठ कहाँ है? जयपुर, राजस्थान में। जयपुर में कौन सी जगह है? तो अपना जो गोविंद देव जी का मंदिर है वो है इसकी पीठ, ठीक है ना। जो गोविंद देव जी का जो मंदिर है जयपुर में वो इसकी पीठ है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि गोविंद देव जी का जो मंदिर है अगर इसकी पीठ है, तो अब ये चैतन्य जो जी हैं ये कौन है, इनका संबंध किस प्रकार से भैया, तो ध्यान रखना ये बेसिकली क्या है, बंगाल के हैं। कहाँ के हैं? बंगाल के हैं। और ये क्या थे, ये अपने गौड़ संप्रदाय जो है, इस गौड़ संप्रदाय के क्या थे, प्रवर्तक थे। कौन थे? ये प्रवर्तक थे। तो ये ध्यान रखना, ये बंगाल से हैं, ये गौड़ संप्रदाय के क्या है, प्रवर्तक थे। और जो गौड़ संप्रदाय है उसकी पीठ कहाँ पर है? जयपुर में है। और जयपुर में कहाँ है? गोविंद देव जी, ठीक है ना। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा देखो एक एक दो चीज़ें और आप याद रख सकते हो, जैसे निम्बार्क है, आपको निम्बार्क से रिलेटेड भी आप एक पॉइंट याद रख सकते हो कि जो निम्बार्क संप्रदाय है, इस निम्बार्क संप्रदाय में इसकी पीठ कहाँ पर है, तो इसकी पीठ याद रखना कहाँ पर है, सलेमाबाद। कहाँ पर? सलेमाबाद। अब ये समझ में नहीं आएगा कि सलेमाबाद है कहाँ पे, तो भैया सलेमाबाद क्या है, अजमेर। अजमेर में है सलेमाबाद, यहाँ इसकी पीठ है। अच्छा, इसके प्रवर्तक कौन है? तो भैया इसके प्रवर्तक है निम्बार्काचार्य।
कौन थे? निम्बार्काचार्य जी इसके प्रवर्तक थे। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आप याद रखना। ओके, इसके अलावा देखो एक परिणामी संप्रदाय और लालदासी है। तो परिणामी में ध्यान रखना, जो परिणामी संप्रदाय है उस परिणामी संप्रदाय के प्रवर्तक जो थे वो प्राणनाथ जी थे। कौन थे? प्राणनाथ जी। प्राणनाथ जी प्रवर्तक थे इसके। अच्छा, अगर इसके प्रवर्तक के बारे में अगर पूछ लिया जाए तो प्राणनाथ जी, लेकिन इसकी अगर पीठ पूछ ले तो भैया ध्यान रखना पीठ इसकी थोड़ी सी क्या है, अलग है। इसकी पीठ है पन्ना में, और भैया पन्ना कहाँ है? पन्ना है मध्य प्रदेश एम पी में। तो ये थोड़ा सा अलग है, ये पन्ना है एम पी में। अब आप पूछोगे अगर इसकी पीठ एम पी में है तो इसके क्वेश्चन राजस्थान में क्यों आते हैं? इसलिए आते हैं क्योंकि इसकी जो क्या है, इसका एक केंद्र है राजस्थान में, जो केंद्र है इसका राजस्थान में जो केंद्र है वो कहाँ है? वो है जयपुर में। अच्छा, जयपुर में है इसका केंद्र, तो जयपुर में कहाँ पर है इसका केंद्र? भैया जयपुर में क्या है, इसका केंद्र है आदर्श नगर में। कहाँ है भैया? ये है आदर्श नगर में। तो इसलिए ध्यान रखना इसका राजस्थान से संबंध इसलिए है क्योंकि इसका केंद्र राजस्थान कहाँ पर है? आदर्श नगर में। लेकिन इसकी पीठ जो है वो कहाँ? मध्य प्रदेश पन्ना में, और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में, तो आप इसका याद रखना। ओके चलो सर, अगर इतना बता दिया है तो चलो ये भी बता दो लालदासी क्या है, लालदासी से रिलेटेड। तो भाई लालदासी जो संप्रदाय है, लालदासी संप्रदाय, ये लालदासी संप्रदाय जो है इसके जो प्रवर्तक थे वो कौन थे? संत लालदास जी थे। कौन थे? संत लालदास जी। अच्छा, संत लालदास जी अगर इसके प्रवर्तक थे, लालदासी संप्रदाय अगर किसी को लेना हो, ठीक है ना, मान लीजिए अगर जैसे मैं हूँ और मैं चाहता हूँ कि लालदासी संप्रदाय से मैं जुड़ जाऊँ और मैं दीक्षा ग्रहण करना चाहता हूँ, तो इसकी स्पेशल बात यह है, जो व्यक्ति है, जो व्यक्ति ये ग्रहण करेगा, ये संप्रदाय ज्वाइन करेगा, उसको क्या किया जाता है, उसका मुंह काला करके गधे पे बैठा के, ठीक है, गधे पे बैठा के उल्टा, मतलब पीछे गधे का मुंह आगे, आपका मुंह पीछे, मुंह काला करके और जूते की माला पहना के पूरे गांव में आपको घुमाया जाता है। ये इसकी शर्त होती है। अब ये पता नहीं कि आजकल ऐसा होता ही नहीं होता, लेकिन पहले तो ये होता था। तो ये लालदासी संप्रदाय का एक अच्छी अलग एक बात है जो कि बाकियों से अलग है, तो ये भी याद रखना, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट बात है, ये आपको याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है डब्ल्यू आर डी दो हज़ार सोलह डिग्री का, नाथू मुराद रामलाल अली राजा चित्रकारों का संबंध किस शैली से है? अब देखो चित्र शैली जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चित्र शैली जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आते हैं हर बार, ठीक है ना। एक से दो क्वेश्चन चित्र शैली से आ जाते हैं। और चित्र शैली में क्वेश्चन कहाँ से कैसे आते हैं कि ये वाली चित्र शैली जो है इसमें किस तरह के चित्र थे, क्या क्वालिटी थी इनकी, ठीक है ना। इसके अलावा इसमें कौन कौन से कलाकार थे, कलाकारों के नाम पूछ लेते हैं। इस चित्र शैली में ये इसका विकास स्वर्णकाल किसके समय पर था, इसको इसमें जो सबसे जो प्रमुख चित्र था वो किसने बनाया था। तो मतलब ये क्या है कि इससे क्वेश्चन तो बहुत आते हैं, लेकिन ये टॉपिक क्या है, टफ भी है, टफ काफ़ी टफ पड़ता है इसको याद करना। तो आप कोशिश करना कि चित्र शैली को तीन चार बार आप पढ़ो तब जाके याद होगी, तो काफ़ी मुश्किल होता है इसको याद करना। अच्छा, ये जो नाम दिए हुए हैं इस तरह के नाम बहुत सारे नाम दिए हुए हैं अलग अलग, तो उनमें से आपको याद रखना पड़ता है। तो फिलहाल इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा बीकानेर चित्रशैली। बीकानेर चित्रशैली रामलाल जी थे, रामलाल जो थे और अली राजा जो थे कहाँ के थे, ये दोनों बीकानेर चित्रशैली के थे। तो अब आपको क्या करना है, इनको याद करने का तरीका ये कि आप किसी एक नाम को याद रख लो या दो नाम को याद रख लो, एक दो नाम को याद रख लो और उनकी कोई ट्रिक बना के फिर याद रखो। जब मैं पढ़ाऊंगा या जब भी इस ये वीडियो जो भी रिलेटेड आपको प्रोवाइड किए जाएंगे तब ट्रिक वगैरह प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। तो इसका आंसर है बीकानेर चित्रशैली। अच्छा, बीकानेर चित्रशैली के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपको याद रखने हैं। जैसे बीकानेर चित्रशैली का जो स्वर्णकाल है वो स्वर्णकाल कब था? तो स्वर्णकाल किसके समय पर था? तो भाई ये था अनूप सिंह के समय पर, ठीक है ना। कौन किसके समय पर था? अनूप सिंह के समय पर था। अनूप सिंह जी थे, उनके समय पर इसका स्वर्णकाल था। इसके अलावा जो चित्रकार थे वो चित्रकार क्या करते थे कि जब भी चित्र बनाते थे, पेंटिंग अपनी बनाते थे, चित्र वगैरह बनाते तो नीचे क्या करते थे वो अपना क्या करते थे, एक तो नाम लिखते थे और साथ में क्या लिखते थे, डेट लिखते थे। ये स्पेशल बात थी इन चित्रों की, और कोई नहीं लिखता था, इन्होंने लिखना स्टार्ट किया था सबसे पहले, बीकानेर वालों ने ही लिखना स्टार्ट किया था। इसके अलावा जो चित्रकार थे इनको उस्ताद बोलते थे। क्या बोलते थे? उस्ताद बोलते थे। इसके अलावा एक चीज़ और याद रखना कि जो रामलाल हैं, अली राजा हैं, इसके अलावा एक तो और था हसन, इसके क्या है प्रमुख कलाकार थे। इन कलाकारों के नाम आपको याद रखने हैं। अच्छा, इसके अलावा देखो बूंदी चित्रशैली भी है, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बूंदी के बारे में आप याद रखना, बूंदी चित्रशैली को क्या है पशु पक्षियों की शैली भी बोलते हैं। किसकी? पशु पक्षियों की। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पशु पक्षियों से रिलेटेड जो थे वो चित्र बनाए जाते थे, ठीक है ना। पशु पक्षियों के बहुत चित्र बनाए जाते हैं, इसलिए पशु पक्षियों की चित्रशैली भी बोला जाता था। अच्छा, इसका जो स्वर्ण काल है वो किसके समय पर था? वो था सुरजन जो थे, सुरजन सिंह जी, सुरजन सिंह जी जी थे उनके समय पर था। सुरजन सिंह जी कौन थे? हाड़ा थे। सुरजन सिंह हाड़ा जी जो थे उनके समय पर इसका क्या था, उस समय इसका स्वर्णकाल था। इसके अलावा देखो कोटा चित्रशैली की भी बात कर लेते हैं। कोटा चित्रशैली से रिलेटेड भी काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो कोटा चित्रशैली है इसका जो स्वर्णकाल था वो था महाराव, इनका जो स्वर्णकाल था वो कब था? महाराव राम सिंह के समय पर इसका स्वर्णकाल था कोटा का। इसके अलावा इस पर क्या है, जो वल्लभ संप्रदाय है उस वल्लभ संप्रदाय का इसके ऊपर प्रभाव था। इसके अलावा संप्रदाय के अलावा और क्या चीज़ें हैं यहाँ पर स्पेशल बात थी इन पेंटिंग्स की जो सबसे अलग थी, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में पूछा जा चुका है। यहाँ पर जो चित्र बनाए जाते थे वो क्या किए जाते थे, युद्ध के चित्र बनते थे या फिर शिकार करती हुई रानियाँ, किसके? शिकार करती हुई रानियाँ, इस टाइप के जो चित्र बनाए जाते थे, ठीक है ना, शौर्य से रिलेटेड ये चित्र सिर्फ यहीं देखे जाते थे। इसके अलावा जो प्रमुख चित्रकार था वो कौन था? वो था नूर मोहम्मद। कौन था? नूर मोहम्मद था। नूर मोहम्मद इनका प्रमुख चित्रकार था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइंस थी जो आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए एक लाइन और देख लेते हैं किशनगढ़ के बारे में। अब किशनगढ़ शैली बची इसमें, इसके बारे में इंपॉर्टेंट देख ले। किशनगढ़ का मतलब है अजमेर से, अजमेर के पास में जो किशनगढ़ है उसकी बात हो रही है कि अजमेर जो शैली थी यानी किशनगढ़ जो शैली थी इसको कागजी शैली भी बोलते थे। क्या बोलते थे? कागजी शैली। कौन सी शैली बोलते थे? कागजी शैली बोलते थे।
ठीक है, कागजी शैली के नाम से ये प्रसिद्ध है। जैसे कि वो पशु पक्षियों की शैली थी, वैसे इसको बोलते हैं कागजी शैली। इसके अलावा यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। यहाँ पर जो चित्र बनते थे ना, वो चित्र किस तरह के बनते थे? वो नारी सौंदर्य के बनते थे। नारी सौंदर्य के जो चित्र बनते थे वो कहाँ बनते थे? वो बनते थे भाई साहब कहाँ पर? किशनगढ़ अजमेर में। अच्छा, यहाँ का जो स्वर्ण काल था वो किसके समय पर था? वो था राजा थे सावंत सिंह जी, उनके समय पर था। क्यों था? क्योंकि राजा सावंत सिंह जी थे ना, इनकी एक प्रेमिका थी। कौन थी? प्रेमिका। उस प्रेमिका का क्या नाम था? रसिक प्रिया। क्या नाम था? रसिक प्रिया, जिसको बाद में, जिसका चित्र बना था, जिसको बाद में जाना गया था बनी ठणी के नाम से। जो बनी ठणी है वो बनी ठणी कहाँ की है? वो यहीं किशनगढ़ अजमेर की है। और किसने बनवाया था चित्र? सावंत सिंह ने बनाया था अपनी प्रेमिका का, जिसका नाम रसिक प्रिया था, बाद में बनी ठणी नाम से प्रसिद्ध हुई। अच्छा, चित्र किसने बनाया था ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो चित्र बनाया था वो किसने बनाया था? चित्र बनाने वाले जो कलाकार है उनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, मोरध्वज, मोरध्वज, ध्यान रखना, मोरध्वज निहाल चंद, मोरध्वज निहाल चंद थे जिन्होंने क्या किया था, इस बनी ठणी का चित्र बनाया था। तो ये भी आपको याद रखना है। किसने बनवाया था? सावंत सिंह ने। किसके लिए? अपनी प्रेमिका के लिए, जिसका नाम रसिक प्रिया था, जिसे बनी ठणी के नाम से जाना गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है, कौन सा गलत है? तो इसमें से आपको क्या करना था कि लेखक और रचयिता का बहुत क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जितने भी लेखक रचयिता से रिलेटेड जो भी कंटेंट आपको मिलता है उसको याद रखना, ठीक है। तो गलत जो सुमेलित है वो है जिनेश्वर सूरी का, ये जो रचना है ये जिनेश्वर सूरी की नहीं है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। जिनेश्वर सूरी जो थे ये इन्होंने क्या किया था, संस्कृत से रिलेटेड उन्होंने काफ़ी ग्रंथ लिखे थे ना, प्राकृत भाषा संस्कृत भाषा में लिखे थे। इनको ग्रंथ जो थे इस प्रकार से थे। ये बेसिकली क्या है, साधु टाइप के थे। इनका जो भाई था उनका नाम मुझे एग्जैक्टली याद नहीं क्या था, लेकिन उन्होंने क्या है, श्वेतांबर जो धर्म था उससे रिलेटेड जो व्याकरण वगैरह थी उसका काम भी किसने किया था, इनके जो भाई थे उन्होंने किया था। तो इनका संबंध इस ग्रंथ से नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें याद करने वाली आपको याद रखनी पड़ेगी, इसमें ज़्यादा कुछ समझा नहीं सकते हैं। चलिए, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। बूढ़ी तीज कब मनाई जाती है ना, बूढ़ी तीज कब मनाई जाती है, आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, बूढ़ी तीज मनाई जाती है। आपके पास में चार ऑप्शन है। ये त्योहारों से रिलेटेड क्वेश्चन है और त्योहारों को रिलेटेड क्वेश्चन लगभग लगभग देखने को मिलता है एग्जाम में। तो ध्यान रखना, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है भाद्रपद कृष्ण तृतीया। भाद्रपद कृष्ण तृतीया जो होती है इसको बूढ़ी तीज मनाई जाती है। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना, जैसे हरियाली जो अमावस्या होती है ना, इस हरियाली हरियाली अमावस्या को छोटी तीज बोलते हैं, ठीक है ना। और ये हरियाली अमावस्या कब मनाई जाती है, ध्यान रखना, याद रखना, हरियाली अमावस्या कब मनाई जाती है, ये श्रावण अमावस्या को मनाई जाती है। श्रावण की जो अमावस्या होती है तब मनाई जाती है। इसको झूला तीज भी बोलते हैं, झूला झूलते हैं, श्रावणी तीज भी बोलते हैं, हरियाली तीज भी बोलते हैं, ठीक है ना। अब ध्यान रखना, श्रावण शुक्ल तीज जो होती है, इस तीज को श्रावण शुक्ल तीज बोलते हैं। इस समय क्या होता है, जयपुर में मेला लगता है और ये बहुत फेमस है। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, देखो अगर आपसे ओनली तीज बोला जाए तो तीज का मतलब है इसके बारे में बात हो रही है और इस तीज का मेला लगता है जयपुर में और ये प्रसिद्ध है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट है कि तीज का जो मेला है वो कहाँ का प्रसिद्ध है, तो जयपुर का प्रसिद्ध है। श्रावण शुक्ल तीज जो होती है श्रावण शुक्ल को मनाई जाती है तृतीया को। तीज का मतलब तृतीया, तीज का मतलब ध्यान रखना तृतीया होता है।
और छोटी तीज कब मनाई जाती है? अच्छा, अब जो क्वेश्चन पूछा गया था कि बूढ़ी तीज के बारे में, बड़ी तीज के बारे में, बूढ़ी तीज जो होती है ना, वो बड़ी तीज बूढ़ी तीज एक ही होती है, ठीक है ना। बूढ़ी तीज या बड़ी तीज एक ही होती है। और ये सातुड़ी तीज भी इसी को बोलते हैं, कजरी तीज भी इसी को बोलते हैं। कब मनाई जाती है? ये मनाई जाती है भाद्र कृष्ण तृतीया को। भाद्र कृष्ण की जो तीज होती है, भाद्र कृष्ण की जो तृतीया होती है, तब मनाई जाती है। ये कहाँ की फेमस है भैया? ये बूंदी की फेमस है। तो अगर बूढ़ी तीज पूछे तो बूंदी की फेमस है, तीज पूछे तो जयपुर की फेमस है। ध्यान रखना ये दोनों क्वेश्चन है, ठीक है। और अगर हरियाली तीज पूछे तो कहाँ मेला लगता है? अजमेर मंगलियावास में इसका मेला लगता है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है जो आपको याद रखनी है। चलिए, और हाँ, जो राजस्थान जीके है वो ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पर आपको मतलब बहुत सारे एक ही क्वेश्चन के दो दो तीन तीन आंसर मिल सकते हैं अलग अलग जगह पर, और क्वेश्चन डिलीट भी होता है, आपको पता है पेपर में से। तो हो सकता है किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में अगर कहीं मैंने आपको गलत बता दिया है या कुछ ऐसा डेटा बता दिया जो किसी बुक में अलग है, तो करेक्शन अगर मैं फ्यूचर में करता हूँ या कोई मुझे मेरे से स्टूडेंट मेरे पास आता है तो जो कमेंट होगा ना, फर्स्ट कमेंट, उसमें मैं पिन कर दूंगा अगर कहीं कुछ एक्स्ट्रा डेटा मुझे कहीं मिलता है तो, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है, ठीक है ना, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है। अब इसमें भी वही क्वेश्चन है कि आपकी लेखक है और रचना है, ठीक है। तो इस तरह के बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है इसका जो करेक्ट आंसर है वो है दिनेंद्र लाल राय और राजस्थान का भीष्म, जो ये वाली किताब है ये इन्होंने नहीं लिखी है। अच्छा, आप एक काम करना, कमेंट करके मुझे बताना कि जो राजस्थान का जो भीष्म है या राजस्थान का जो भीष्म पितामह है वो किसको कहा जाता है, कमेंट करके बताना। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि राजस्थान का जो भीष्म है किसे कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डूंगरगढ़ प्रजामंडल की जो स्थापना थी वो किसने की थी? ध्यान रखना, डूंगरगढ़ जो प्रजामंडल है उसकी स्थापना किसने की थी, और प्रजामंडल से क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो ध्यान रखना आपके पास में जो चार ऑप्शन है, ये चारों ऑप्शन आपको पता होना चाहिए कौन किससे संबंधित है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो तो है भोगीलाल पांड्या। क्या है? भोगीलाल पांड्या। डूंगरगढ़ प्रजामंडल की स्थापना भोगीलाल पांड्या ने की थी। पांड्या क्या करता है? पांड्या पहाड़ पर चढ़कर पहाड़ पर चढ़कर चौवालीस गेंदों में फिफ्टी मारता है। पांड्या जो है, हार्दिक पांड्या की बात कर रहा हूँ, हार्दिक पांड्या पहाड़ पर चढ़ता है और पहाड़ पर चढ़ के चालीस गेंदों में क्या कर देता है, फिफ्टी मारता नहीं, खतरनाक खिलाड़ी शतक मार देता है चौवालीस गेंदों में, ये रख लो, ठीक है। तो चौवालीस गेंदों का मतलब याद रखना कि उन्नीस सौ चौवालीस में इसका क्या हुआ था, गठन हुआ था उन्नीस सौ चौवालीस में। और पांड्या का मतलब है कि भोगीलाल पांड्या, और कोई पांड्या है नहीं अपनी हिस्ट्री में, ठीक है। और पहाड़ का मतलब होता है डूंगर, तो डूंगरगढ़, तो डूंगर प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी, भोगीलाल पांड्या ने की थी, उन्नीस सौ चौवालीस में की थी। और ये ध्यान रखना, इसके अलावा भोगीलाल के अलावा जो ऑप्शन हैं गोकुल, जमुनालाल और सागरमल गोपा, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए इनके बारे में भी कुछ बात कर लेते हैं थोड़ी सी।
जैसे सबसे पहले बात करते हैं सागरमल गोपा। देखो सागरमल गोपा से एग्जाम में दो या तीन बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सागरमल गोपा कौन थे, आर एस वगैरह सब क्वेश्चन को कमांड करके बता रहा हूं मैं। सागरमल गोपा क्या थे, स्वतंत्रता सेनानी थे। इन्होंने भी क्या है कि बहुत सारे जो अपने प्रजामंडल आंदोलन थे उन आंदोलनों में भाग लिया था और इनको क्या किया गया था, जेल में डाल दिया था इसी वजह से, क्योंकि आंदोलन कर रहे थे, और जेल में डाल के इनको यातनाएं दी गई थी। ठीक है, यातनाएं दी गई थी, बहुत मारा पीटा गया था इनको। उसके बाद में क्या किया था, इनको जला करके मार दिया था, जला करके इनकी हत्या कर दी थी। ठीक है ना, इनकी हत्या कर दी। तो आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि ऐसा कौन से प्रजामंडल आंदोलन में ऐसा कौन सा सेनानी था जिसको जेल में यातनाएं दी गई थी या फिर जेल में यातनाएं देकर मार दिया गया। दो बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो सागरमल गोपा जी थे, है ना। इनके अलावा इनकी जो कि, दो किताबें हैं, इनकी जो दो बुक हैं, उनके नाम भी एग्जाम में पूछते हैं। कौन कौन सी बुक है? पहली जो बुक है उसका नाम तो है रघुनाथ बाबा, रघुनाथ बाबा का मुकदमा, ये उनकी पहली बुक थी। इसके अलावा एक बुक और आई थी इनकी, जैसलमेर में गुंडा राज। ये जो बुक लिखी थी ना ना जैसलमेर में गुंडा राज, ये जैसलमेर में गुंडा राज वाली जो बुक लिखी थी, इस बुक के बाद में ही इनको क्या किया गया था, इनको पकड़ा गया था, इनको जेल में डाल दिया गया था। और क्यों? क्योंकि ये बगावत कर रहे थे, मतलब आवाज़ उठा रहे थे जो भी गलत हो रहा था उसके खिलाफ, इस वजह से इनको जेल में डाल के इनकी हत्या करवा दी गई थी। तो आपको ये याद रखना, सागरमल गोपा काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलिए नेक्स्ट आपको याद रखना है कि गोकुल भाई भट्ट जो थे, गोकुल भाई भट्ट ये जो थे ये कहाँ से संबंधित हैं? ये संबंधित है आपकी सिरोही से। कहाँ से? सिरोही से। सिरोही की जो स्थापना थी की थी वो किसने की थी? गोकुल भाई भट्ट ने की थी, सिरोही प्रजामंडल की। और इसके साथ में कब हुई थी? तो ये थर्टी नाइन में हुई थी, उनचालीस में। एक ऑप्शन और है जमुनालाल बजाज। जमुनालाल बजाज जो हैं, ये जमुनालाल बजाज, ये जमुनालाल बजाज जो हैं, इनका संबंध किससे है? इनका संबंध है जयपुर से। ठीक है ना, इनका संबंध जयपुर से। और इनको क्या कहा जाता है? इनको गांधी जी का, इनको गांधी जी का पांचवा पुत्र कहा जाता है। ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है। इनको गांधी जी का पांचवा पुत्र कहा जाता है। ये एग्जाम में पूछा जाएगा, आपसे पूछेंगे गांधी जी का पांचवा पुत्र किसे कहा जाता है। अच्छा, कहा जाता है पांचवें पुत्र थे नहीं, ध्यान रखना, इनको कहा जाता है गांधी जी का पांचवा पुत्र किसको कहा जाता है? जमुनालाल बजाज को कहा जाता है। कहाँ से संबंधित है? जयपुर से रिलेटेड है, जयपुर प्रजामंडल से रिलेटेड है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बिजोलिया में तलवार नाम से नई लाग किसने लगाई थी? तो भैया ध्यान रखना, बिजोलिया बहुत इंपॉर्टेंट है, बिजोलिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने पिछली बार भी बताया था कि बिजोलिया में कृषक जो आंदोलन थे, कृषि आंदोलन, कृषक आंदोलन, वो हुए थे। और बिजोलिया में चौवालीस सालों तक आंदोलन चला था। कितने? चौवालीस साल तक आंदोलन चला था, ध्यान रखना, चौवालीस साल तक। और ये क्यों आंदोलन चले थे? क्योंकि विभिन्न विभिन्न प्रकार के कर लगाए जाते। कितने कर थे टोटल? टोटल चौवालीस कर थे।
चौवालीस नहीं चौरासी कर थे, चौरासी कर थे टोटल, मतलब चौरासी टाइप के टैक्सेस लगाए जाते थे। इसकी वजह से यहाँ क्या किया गया था, बगावत की गई थी और आवाज़ उठाई गई थी। तो आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कितने प्रकार के कर थे, तो चौवा चौ चौरासी चौरासी कर थे। कितने सालों तक चला था? चौवालीस सालों तक चला था। कितने चरण थे भैया? तीन चरण थे, तीन बार में चला था। अच्छा कौन सा, ये इसका आंसर जो है वो है पृथ्वी सिंह। तलवार कर किसने लगाया था? पृथ्वी सिंह ने लगाया था। तो एक काम करते हैं, इसके बारे में बिजोलिया आंदोलन जो है, बिजोलिया में जो आंदोलन हुआ था उसके बारे में बात कर लेते हैं। कृषक आंदोलन जो हुआ था बिजोलिया में, जो आंदोलन हुआ था ये तीन चरणों में हुआ था। फर्स्ट जो चरण था वो था आपका अठारह सौ संतानवे से लेके नाइनटीन सेवन नाइन्टी सेवन से लेके ये चला था उन्नीस सौ सोलह तक। और ये जो था इसका जो नेतृत्व किया था, जो हेड थे, जो हेड थे जो इसका नेतृत्व कर रहे थे वो थे आपके साधु सीताराम। कौन थे? साधु सीताराम। साधु सीताराम दास जी थे। क्योंकि एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आपका जो कृषक आंदोलन था बिजोलिया में उसका नेतृत्व किसने किया था सबसे पहले, पहले चरण में सबसे पहले कौन था? तो साधु सीताराम जी थे, सबसे पहले इन्होंने ही स्टार्ट किया था। सेकंड जो चरण था, दूसरा चरण, वो था उन्नीस सौ सोलह से उन्नीस सौ तेईस। ये जो सेकंड चरण था इसका जो नेतृत्व किया था वो किया विजय सिंह पथिक ने। किसने किया था? विजय सिंह पथिक ने। और भाई साहब ये मान के चलिए आप कि विजय सिंह पथिक इतना इंपॉर्टेंट है कृषक आंदोलन में कि इससे क्वेश्चन बनने के फुल चांस होते हैं हर एग्जाम में। क्यों होते हैं? क्योंकि विजय सिंह पथिक ऐसा आदमी था जो यूपी का था। कहाँ का था ये बंदा? ये बंदा था यूपी का, और राजस्थान में आके ये क्या कर रहा था? आंदोलन कर रहा था, आवाज़ उठा रहा था। इसका जो जो नाम था, असली नाम, वो भूप सिंह था। क्या नाम था? भूप सिंह था। क्या नाम था? भूप सिंह था। एग्जाम में पूछा जा चुका है कि विजय सिंह पथिक का जो नाम था वो क्या था, असली नाम क्या था? भूप सिंह था। कहाँ से संबंधित था? ये यूपी का था। ठीक है, चलिए थर्ड जो हुआ था, थर्ड चरण, तीसरा जो चरण था वो हुआ था आपके उन्नीस सौ सत्ताईस, नाइनटीन ट्वेंटी सेवन से लेके नाइनटीन फोर्टी वन तक। इसका नेतृत्व किया था माणिक्य लाल वर्मा ने। किसने किया था? माणिक्य लाल वर्मा जी ने। माणिक्य लाल वर्मा जी थे, इन्होंने इसका नेतृत्व किया था थर्ड चरण का। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा चौवालीस इयर्स तक चला था ये, है ना, लगभग चौवालीस साल तक ये आंदोलन चला था। तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयपुर में महिला मंडल की स्थापना किसने की थी? तो उदयपुर में जो महिला मंडल है उसकी स्थापना की थी किसने? दयाशंकर क्षत्रिय ने। ये आपके नाइनटीन थर्टी फाइव में इसकी स्थापना की गई थी। चलिए अब क्वेश्चन पूछा गया है कौन सा तत्वाद नहीं है। आपसे पूछा गया इनमें से कौन सा जो है वो तत्वाद नहीं है। अब देखो अलग अलग है, जैसे आपका जंतर है, भपंग है, दुकाका है, नागफनी, चार है। तो ध्यान रखना आपके जो वाद्य यंत्र होते हैं प्रॉपर, इसको मैं एक वीडियो भी बनाऊंगा वाद्य यंत्र के बारे में कि वाद्य यंत्र कितने टाइप के होते हैं और कौन किसका एग्जाम्पल है। ठीक है, अभी आप ये याद रखना इसका जो करेक्ट आंसर है, जो वाद्य यंत्र नहीं है तत्व वाला, वो कौन है? वो है नागफनी। ठीक है ना, नागफनी जो है वो इसका एग्जाम्पल नहीं है। नागफनी क्या है? सुशीर है, सुशीर वाद्य यंत्र है। मतलब आप ये मान सकते हो कि फूंक जो होता है, फूंक से, है ना, फूंक से आप इसको बजाते हो, जैसे आपके बांसुरी होती है उस तरह से इसको नागफनी को बजाया जाता है। और बाकी के जो है ये है तत्, तत् मतलब वो है जैसे ढोलक जो होता है ना, ढोलक चमड़े वगैरह के बने होते हैं जिनको आप थाप से बजाते हो, वो क्या कहलाते हैं, तत् कहलाते हैं, तत् वाद्य यंत्र कहलाते हैं। तो इसका प्रॉपर मैं बनाने वाला हूँ वीडियो, ये तीन तरह के होते हैं इसके बारे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राजस्थान में मामा भांजा का मंदिर स्थित है। मामा भांजा का मंदिर कहाँ पर है? अब देखो ये जो क्वेश्चन है बेसिकली इसके जो ऑप्शंस हैं ये ऑप्शंस क्या हैं, गलत हैं देखा जाए तो, लेकिन नियरेस्ट ऑप्शन जो उन्होंने पहले सही कर दिया वो डूंगरपुर कर दिया था कि डूंगरपुर में है, और बाद में शायद ये क्वेश्चन डिलीट भी हुआ था, ठीक है। तो आप ये मान के चलिए कि राजस्थान जीके में क्या है, राजस्थान जीके में चार से पांच क्वेश्चन तो आपको डाउटफुल मिलेंगे ही मिलेंगे। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ अगर किसी क्वेश्चन में डाउट आता है, कहीं कुछ और डेटा मिलता है, तो आप कमेंट सेक्शन जरूर चेक करना राजस्थान जीके की वीडियोज़ के, अगर मुझे कुछ एक्स्ट्रा डेटा मिलेगा तो मैं वहाँ जरूर ऐड करूँगा, ठीक है ना। तो करेक्ट आंसर क्या है, डूंगरपुर उन्होंने माना था लेकिन बाद में डिलीट भी हुआ था, तो इसका डूंगरपुर आंसर नहीं था। एक्चुअल में आंसर क्या था, एक्चुअल में आंसर था बारह। बारह में मामा भांजा का मंदिर है। अच्छा मामा भांजा की छतरी पूछ ले, क्या पूछ ले, छतरी। तो मामा भांजा की छतरी कहाँ है, तो ये है भैया जोधपुर में। कहाँ है, जोधपुर में, ये याद रखना। तो छतरी पूछे तो जोधपुर में है, मंदिर पूछे तो बारह में है। यहाँ इन्होंने डूंगरपुर माना है जो कि एक्चुअल में क्या है, गलत है, क्योंकि कई जगह अगर आप देखोगे बुक्स में, ढंग की बुक्स में, तो आपको बारह ही मिलेगा, डूंगरपुर नहीं मिलेगा। बाद में फिर ये डिलीट भी हुआ था, ठीक है। तो ये वीडियो था, कैसा लगा है वीडियो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। किसी और ज़रूरत की आपको लगता है किसी किसी और चीज़ की ज़रूरत है, कुछ और आपको मिलना चाहिए मेरी तरफ से, तो आप मुझे कमेंट करके या मैसेज करके बता सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे मैक्सिमम लोगों के पास ये वीडियो पहुंच पाए। जितने ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, जितना ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आएगा, मैं उतना ही जल्दी, मतलब दिन में दो दो तीन तीन वीडियोज़ भी प्रोवाइड करने लग जाऊंगा मैं, अगर मुझे अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो, ठीक है। और जैसा मैंने बताया था, बहुत ही जल्द जैसे ही इन वीडियोज़ के ऊपर रिस्पॉन्स आता है, मैं बहुत ही जल्द क्या करने वाला हूँ, राजस्थान जीके की मैं वापस से एक सीरीज स्टार्ट करना चाह रहा हूँ क्वेश्चंस की, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे ये होंगे all competitive exam of Rajasthan. मतलब राजस्थान में जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो आर ए एस का हो और चाहे वो ग्राम सेवक का हो, चाहे वो पटवारी हो, चाहे कांस्टेबल हो, चाहे जे ई हो, जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सबको सॉल्व करवाऊंगा इसी चैनल पर, यहीं पर इसी तरीके से धीरे धीरे आराम से हर क्वेश्चन का पीछे का बैकग्राउंड बता के, चाहे कितना भी टाइम लगे, लेकिन हाँ इस तरह से पढ़ाऊंगा तो कि एक बार अगर आप पढ़ लो तो दोबारा आपको उसको क्वेश्चन को पढ़ने की जरूरत ना पड़े, आप तो बस आपके हाथ में पी डी एफ हो और उससे रिकॉल कर लो आप, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए, thank you.